प्रधान मंत्रु रेंदर बोधी ने वीडियो कॉंफरेंस के माध्यम से एतिहासिक कोसी रेल महासेतु देश को किया समर्पित, नई रेल लाइनों विदिद्विकरन पर योजनाओ का भी किया उदखाटन, बिहार सहित पूर्वी भारत के राज्यों को मिलेगा लाब प्रधान मंत्रु रेंदर मोधी ने कहा क्रिशी सुधार विदेयक से किसानों को अपनी उपज देश में कहीं पर भी किसी को भी बेचने की आजादी देना एतिहासिक कदम, कहा विरोधी दे रहे किसानों की कमाई को लूटने वाले बिचौलियों का साथ प्रधान मंत्री नैंदर मोधी ने बदली भारत की राजनितिक संस्कृती भाजपा राष्ट्रिय अध्यक्ष जेपी नड़ा ने पत्री का कमल संदेश का विशेश अंक किया जारी काहा पुस्तक में प्रधान मंत्री के व्यक्तित्व, कृतित्व और उनके विचारों को रखा गया है। देश में कोविट से स्वस्त होनी की दर बढ़कर हुई साढ़े 88.86 फीस दी, बीते एक दिन में स्वस्त हुए 82.000 से अधिक मरीज, स्वास्ते मंत्राले ने कहा अब तक 41.12.000 से अधिक लोग हुए स्वस्त। देश में कोविट-19 मृत्युदर घटकर हुई 1.62 प्रतिशत। देश में 17 सितंबर तक 6.15.000 से ज्यादा कोविट सेंपलों की हुई जांच। राजी सभा में होमेपैथि केंद्रिय परिशत संचोधन विधेग 2020 और भारते चिकित्सवा केंद्रिय परिशत संचोधन विधेग 2020 हुए पारित। दुनिया में कोरोना मामलों की संख्या 3 क्रोड के पार, मरने वालों की संख्या बढ़कर पहुँची 9,50,000 के पार। ये चात्रों को अपने ही इतिहास पर सिखाते हैं शर्मिंदा होना। इटेलियन ओपन बैडमिंटन प्रतियोगता में बोपन्ना और शापोवा लोव की जोड़ी क्वार्टर फाइनल में पहुँची।